नमस्कार, मैं आपके साथ काजल तिवारी और आप देख रहे हैं I4unews। वाराणसी जाने वाले ट्रेन में एक महिला का शव ताबूत में से गायब हो गया और बाद में लगभग 200 किलोमीटर दूर पाया गया। शरवरी शेख का बेटा गुलफाम शेख, जो भिवंडी में काम करता है, जुलाई में उसे शहर ले आया था और टाटा मेमोरियल अस्पताल में उसके कैंसर का इलाज करवा रहा था। रविवार की सुबह उसका निधन हो गया। उसके परिवार के सदस्यों ने उसके शरीर को अंतिम संस्कार के लिए अपने मूल स्थान पर ले जाने का फैसला किया। शव को ट्रेन से ले जाने के लिए परिवार ने बीएमसी से मृत्यु प्रमाण पत्र समेत तमाम दस्तावेज जमा किए। सोमवार को रात 9 बजे जब परिवार प्रयागराज में उतरा और गार्ड डिब्बे में शव लेने के लिए गया तो गार्ड ने ताबूत को हल्का पाया और इसलिए खोल दिया। उन्होंने तत्काल रेलवे पुलिस को शव के लापता होने की सूचना दी। जीआरपीएफ के वरिष्ठ अधिकारियों ने घटनास्थल का दौरा किया और मुख्य नियंत्रण कक्ष के साथ-साथ उन सभी मुख्य रेलवे स्टेशन को संदेश भेजा जहां ट्रेन रुकी थी। शिकायत दर्ज की गई और मार्ग के साथ लगभग 25 रेलवे स्टेशन और पटरियों की जांच के बाद पुलिस को मैहर स्टेशन के पास पटरियों पर शव पड़ा मिला। आरपीएफ की टीम ने मंगलवार दोपहर मैहर में शव को कब्जे में लेकर देर शाम प्रयागराज में परिजनों को सौंप दिया। रेलवे ने परिवार पर आरोप लगाए, कहा शवों को आमतौर पर सामने वाले गार्ड रूम में ले जाया जाता है और नियम के अनुसार रिश्तेदार में से एक को इसके पास होना चाहिए। इस मामले में ना तो कोई रिश्तेदार था और ना ही कोई गार्ड वहां मौजूद था।